वो पांच अभिनेता जिन्होंने तारक महता का उल्टा चश्मा के जेठालाल बनने से मना कर दिया था पहले रोल लगा था कमजोर और छोटा लेकिन अब पॉपुलर्टी देख आज गलती पर कर रहे हैं पच्टाबा देखिए कैसे दिलिप जोशी को मिला जेठालाल का किरदार और कैसे मेकर्स ने उन्हें मनाया देखिए कौन से वो पांच अभिनेता हैं जिन्होंने जेठालाल का रोल करने से मना कर दिया था तारक महता का उल्टा चश्मा टीवी शो आज हर भारतिय की पहली पसंद है हर घर में इस शो के फैंस मिल जाएंगे जितना मकबूल ये शो है उससे कहीं जादा इससे जुड़े किस्से हैं आज हम आपको वो किस्सा बताएंगे जब तारक महता का उल्टा चश्मा शो में जेठा लाल का किरदार अदा करने के लिए कोई तयार नहीं था शो के मेकर्स ने पांच कलाकारों से संपर्क किया लेकिन रोल कमजोर होने का दाबा कर ठुकरा दिया गया और फिर दिलीप जोशी को जेठा लाल बनाया गया लेकिन जिन पांच अविनेताओं ने रोल ठुकराया आज वो सब पच्चता रहें और खुद को कोस रहें बताएंगे उन अविनेताओं के नाम, लेकिन पहले आप बताएं कि तारक महता का उल्टा चश्मा शो में आपका सबसे पसंदीदा करदार कौन सा है हमें कमेंट करके अपनी राय ज़रूर बताएं अब बात करते हैं उन अबिनेताओं की जिन लोगों ने जेठालाल के करदार को अदा करने से मना कर दिया था इस लिस्ट में सबसे पहला नाम कीकू शारदा का आता है आज कल दकपिल शर्मा शो में नजर आते हैं कीकू शारदा और अपनी जबरदस्ट कॉमेडी के लिए मशहूर हैं कीकू को भी जेठालाल की भूमिका के लिए पूछा गया था लेकिन उन्होंने इसे असुई कार कर दिया था जानकारी के मुताविक वो कोई फूल टाइम सीरियल नहीं करना चाते थे वो स्टेंड़ अप कॉमेडी में खुश थे दूसरे नंबर पर नाम आता है अबिनेता राजपाल यादव का राजपाल यादव टीवी के साथ हिंदी फिल्म जगत का एक जाना माना चेहरा है वो बॉलिवुड पर ही फोकस करना चाते थे तो टेलिवीजन पर काम नहीं करना चाते थे और इसलिए उन्होंने जेठालाल के रोल का ओफर ठोकरा दिया था तीसरे नंबर पर नाम योगेस त्रपाठी का आता है योगेस त्रपाठी भावी जी घर पर हैं और हपू सिंग की उल्टन पल्टन में नज़र आते हैं जानकारी के मुताबिक उनको जेठालाल की भूमिका के लिए ओफर किया था लेकिन वो दूसरे शो की शूटिंग में व्यस्त थे और उन्होंने मना कर दिया चौथे नंबर पर कॉमेडियन एहसान कुरैशी का नाम आता है एहसान कुरैशी की पहचान एक स्टेंड़ अप कॉमेडियन के रूक में होती है मगर कम लोग जानते हैं कि वो अच्छी एक्टिंग भी कर लेते हैं उनकी इसी प्रतिवा को देखते हुए उनसे जेठालाल के रोल के लिए संपर्क किया गया था मगर उन्होंने तारक महता का उल्टा चश्मा में काम करने से मना कर दिया था आखिर नंबर पर नाम अभिनेता अली असगर का आता है अली असगर जेठालाल के रोल के लिए मेकर्स की पहली पसंद थे लेकिन अली वक्त नहीं निकाल पाए और उनके हाँ से ये रोल चला गया अली कहानी घरगर की कोटुम्ब, कॉमेडी सरकस, कॉमेडी नाइट स्विद कपिल जैसे शो में नजर आ चुके हैं तो ये वो अभिनेता हैं जो जेठालाल बन सकते थे लेकिन किसी न किसी कारण से इन्होंने शो करने से इंकार कर दिया और फिर जेठालाल की भूमिका दिलीप जोशी के हाथ लगी और आज वो हर घर में पसंद किये जाते हैं जिन लोगों ने इस रोल को करने से मना कर दिया था आज वो जेठालाल और शो के किरदार की मक्बूलियत देखकर पच्चता रहे हैं बेरो रेपोर्ट मीडिया हल चल